हेलो दोस्तों, आज का जो sharjah Ramadan t10 league का जो seven district versus valley boys के बीच में जो मैच होने वाला है दोस्तों, उसके बारे में हम यहाँ पे रिव्यू करने वाले हैं। दोस्तों इस मैच के ए टू जेड प्लेयर्स का रिकॉर्ड मैं आपको यहाँ पे कवर करवाने वाला हूँ। टी टेन का दोस्तों, साथ में टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड भी आपको बताऊंगा, क्योंकि दोस्तों वैली बॉयज़ ने अभी तक ज़्यादा टी टेन के मैच नहीं खेले हुए हैं। दोस्तों इस मैच की कोई भी अपडेट रहती है या फिर कोई भी एक्स्ट्रा प्लेयर्स आता है उसका रिकॉर्ड मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट है करवा दूंगा। टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पे आप ज्वाइन हो सकते हैं। और दोस्तों इस यूट्यूब चैनल के ऊपर अगर आप नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों इस मैच की dream11 team बनाने से पहले इनकी जो रिकॉर्ड रहे हैं पहले हम वो कवर कर लेते हैं, उसके बाद में dream11 की टीम क्रिएट करने वाले हैं। सबसे पहले दोस्तों इस वेन्यू के बारे में बात करें तो दोस्तों शारजा क्रिकेट ग्राउंड के ऊपर ये मैच होने वाला है। मैच नंबर चौबीस ये रहने वाला है। दोस्तों बाईस मैच कंप्लीट हो चुके हैं, एक मैच दोस्तों अभी चल रहा है। एवरेज स्कोर की बात करें तो पहले बैटिंग करने वाली टीम का एवरेज स्कोर एक सौ उन्नीस रन रहा है, वहीं पर चेज करने वाली टीम का एवरेज स्कोर नब्बे रन अभी तक रहा है। पहले बैटिंग करने वाली टीम ने बारह मैच विन किए इक्कीस में से, चेज करने वाली टीम ने इक्कीस में से नौ मैच विन किए हुए हैं। विकेट स्प्लिट की बात करें दोस्तों पेसर्स के नाम इक्कीस मैच के अंदर एक सौ तेरह विकेट रहे हैं, स्पिनर्स के नाम इक्कीस मैच के अंदर इक्यासी विकेट अभी तक रहे हैं। दोस्तों इन दोनों टीमों का हेड टू हेड का रिकॉर्ड मुझे मिला तो मैं आपको स्क्रीनशॉट लेकर टेलीग्राम के ऊपर उनका अपडेट दे दूंगा। यहाँ पर दोस्तों सेवन डिस्ट्रिक्ट की अगर बात करें दोस्तों थोड़ी सी अच्छी स्क्वाड लग रही है, लेकिन दोस्तों वैली बॉयज़ के पास में भी काफ़ी ज़्यादा ऑलराउंडर आपको देखने को मिलने वाले हैं। सेवन डिस्ट्रिक्ट का दोस्तों टी टेन का जो रिकॉर्ड रहने वाला है उसके बारे में बात करें तो मोहम्मद इरफान दोस्तों ये अटैकिंग प्लेयर रहने वाले हैं। लास्ट मैच के अंदर भी मैंने बताया था और दोस्तों लास्ट मैच के अंदर भी फिफ्टी लगा गया था। पांच मैच अभी तक टी टेन के खेले हुए हैं, एक सौ तैंतीस रन बना चुके हैं। जुनैद खान नंबर ओपनिंग करने वाले हैं, पांच मैच के अंदर एक सौ एक रन इनके नाम रहे। रईस अहमद दोस्तों नंबर तीन के ऊपर खेलेंगे, छः मैच के अंदर एक सौ सैंतीस रन चार विकेट इनके नाम रहे। बैटिंग और बॉलिंग दोनों करके देने वाले हैं, लेकिन दोस्तों लास्ट पाँच इनिंग्स के अंदर दस रन से ऊपर नहीं बना पाए हैं। हाफिज़ अलमास दोस्तों अठारह मैच के अंदर तीन सौ उनहत्तर रन इनके नाम रहे हैं, बीस विकेट भी इन्होंने निकाले हुए। दोस्तों की फैक्टर ये बन सकते हैं क्योंकि दोस्तों नंबर चार के ऊपर बैटिंग भी करेंगे, साथ में दोस्तों आपको बॉलिंग भी करके देने वाले हैं। दोस्तों इस मैच के अंदर बहुत कम लोगों ने इनको पिक कर रखा है, थोड़ा सा इनका ध्यान रखिएगा। फरमान अली नौ मैच के अंदर बहत्तर रन। अब्दुल गाफूर दोस्तों इस प्लेयर के ऊपर भी ध्यान रखिएगा क्योंकि ये बैटिंग के साथ में आपको बॉलिंग भी करके देने वाला है। हालांकि इनको बैट्समैन के अंदर डाल रखा है, लेकिन दोस्तों ये बॉलिंग भी आपको करके दे सकता है। छब्बीस मैच के अंदर तीन सौ उनचास रन बीस विकेट इनके नाम रहे हैं। अहमद हैदर दोस्तों लास्ट मैच के नंबर चार के ऊपर ये खेले थे, तो हो सकता है दोस्तों इस मैच के अंदर थोड़ा सा ये लेट बैटिंग कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों इतना अच्छा रिकॉर्ड इनका नहीं रहा है। ग्यारह मैच के अंदर मात्र तेईस रन बना पाए हैं, चार विकेट इनके नाम रहे। दोस्तों कभी कभार पार्ट टाइम बॉलिंग करते हैं। साकिर खान की बात करें दोस्तों अठारह मैच के अंदर दो सौ चालीस रन उन्नीस विकेट इनके नाम रहे हैं। लास्ट मैच के अंदर बीस रन बनाए थे, दो विकेट भी इन्होंने निकाले थे। फरमान अली दो मैच के अंदर चार विकेट इनके नाम रहे हैं। हैदर अली दोस्तों ये इनके विकेट टेकर स्पिनर ऑप्शन रहने वाले हैं। अड़तीस मैच के अंदर अड़तालीस विकेट अभी तक निकाल चुके हैं। लास्ट अगर पाँच इनिंग्स का रिकॉर्ड देखें तो लास्ट पाँच इनिंग्स के अंदर आठ विकेट इनके नाम रहे हैं। विकुम संजय भंडारा दोस्तों सात टी टेन के मैच खेले हुए हैं, दो ही विकेट इनके नाम रहे। लेकिन दोस्तों इनका रिकॉर्ड टी ट्वेंटी के अंदर अच्छा रहा है, अट्ठाईस मैच के अंदर उनचालीस विकेट इनके नाम रहे। दोस्तों इनके ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। वैली बॉयज़ की अगर बात करें दोस्तों इनका T10 का रिकॉर्ड दोस्तों इतना ज़्यादा नहीं रहने वाला, तो मैंने इनके जो टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड रहे हैं वो भी साथ में यहाँ पे डाल दिए। दानिश हाफिज़ की बात करें दोस्तों दो मैच खेल चुके हैं, दो मैच के अंदर चौंसठ रन इनके नाम रहे दोस्तों। टी ट्वेंटी का रिकॉर्ड भी मैंने यहाँ पे डाला हुआ है, इसको भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। लास्ट पाँच छः इनिंग्स के अंदर दोस्तों हर मैच के अंदर ये स्कोर कर रहे हैं। थर्ड लास्ट मैच के अंदर तिहत्तर रन की पारी भी इन्होंने खेली थी। महफूज दिलाई दोस्तों ये इनके प्रॉपर ओपनर रहने वाले हैं। एक सौ सोलह मैच के अंदर तीन हज़ार बहत्तर रन इनके नाम रहे हैं। हालांकि ये बॉलिंग नहीं करते हैं टी टेन के अंदर। दो मैच के अंदर पच्चीस रन अभी तक टी टेन के अंदर बना चुके हैं। यहाँ पे दोस्तों नंबर तीन के ऊपर खालिद इब्राहिम को प्रमोट किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों ये बॉलर रहने वाले हैं, लेकिन दोस्तों ये अच्छी खासी हिटिंग भी कर लेते हैं। पहले दोस्तों ये नंबर छः सात के ऊपर खेलते थे, एज ए ऑलराउंडर आपको ये खेलते हुए दिखने वाले हैं। नंबर तीन के ऊपर इनको प्रमोट किया जा रहा है। एक सौ इक्कीस मैच के अंदर पैंतीस सौ पाँच रन इनके नाम रहे हैं, एक सौ इकसठ विकेट भी इन्होंने निकाले हुए हैं। लेकिन दोस्तों टी टेन के अंदर आठ मैच के अंदर एटी नाइन रन आठ विकेट इनके नाम रहे हैं। साकिब अमीन दोस्तों रिसेंटली इनको भी प्रमोट किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों लास्ट दो मैच के अंदर इतनी ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं कर पाए हैं बैटिंग साइड से, लेकिन दोस्तों बॉलिंग साइड से पाँच विकेट इन्होंने निकाल रखे हैं। नंबर चार के ऊपर खेलने वाला दोस्तों रिकॉर्ड इनका टी ट्वेंटी के अंदर अच्छा रहा है। एक सौ पचहत्तर मैच के अंदर बयालीस सौ चौहत्तर रन, एक सौ इकसठ विकेट इनके नाम रहे हैं। तीस की एवरेज इनकी रहती है टी ट्वेंटी के अंदर। बाकी दोस्तों इस मैच के अंदर भी आपको नंबर चार के ऊपर खेलते हुए दिखने वाले हैं। साबिर बाट की बात करें दोस्तों ये ऑलराउंडर रहने वाले हैं, लेकिन दोस्तों इनसे लास्ट मैच के अंदर बॉलिंग नहीं करवाई गई थी। सेकंड लास्ट मैच के अंदर तीन विकेट इन्होंने निकाले थे जो कि ड्रीम इलेवन के अंदर नहीं रहे थे। लेकिन दोस्तों ये बैटिंग भी अच्छी खासी कर लेते हैं। सताईस रन लास्ट मैच के अंदर बनाए थे, इकतालीस की एवरेज इनकी रहती है। दो मैच अभी तक टी टेन के खेले हुए हैं, पचास रन और कोई विकेट इनके हाथ नहीं लगा क्योंकि दोस्तों इनसे बॉलिंग नहीं करवाई जा रही है। माजिद मंदूर दोस्तों इनके विकेट कीपर रहने वाले हैं, लेकिन लो ऑर्डर के अंदर खेलने वाले हैं। दो मैच अभी तक टी टेन के खेले हुए हैं, मात्र पाँच रन ही बना पाए हैं। मूसा बनर्जी की बात करें दोस्तों दो मैच के अंदर अभी तक छः रन इनके नाम रहे टी टेन के अंदर। मोहसिन मत्तो की बात करें दोस्तों इस प्लेयर के ऊपर ध्यान रखना क्योंकि ये ओपनर रहता है दोस्तों, टी ट्वेंटी के अंदर ये ओपनिंग करता है, लेकिन दोस्तों इनसे लो ऑर्डर के अंदर बैटिंग करवाई जा रही है। आप यहाँ पे देख सकते हैं कि लास्ट मैच के अंदर डक पर आउट हो गए थे, लेकिन दोस्तों तीन मैच के अंदर अठानवे रन इनके नाम रहे हैं, जो कि दोस्तों ओपनिंग करते हुए ही इनकी जो पारियां रही है वो आई है। लास्ट मैच के अंदर एक विकेट इन्होंने निकाला था, लेकिन दोस्तों महंगे साबित हुए थे। लेकिन दोस्तों ये ओपनर रहने वाले हैं, इस प्लेयर के ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा क्योंकि दोस्तों बहुत कम लोगों ने इनको पिक कर रखा है। उस्मान तराम दोस्तों विकेट टेकर स्पिनर ऑप्शन रहने वाले हैं, दो मैच के अंदर दो विकेट निकाल चुके हैं, लेकिन दोस्तों टी ट्वेंटी के अंदर भी इनकी परफॉर्मेंस रिसेंटली बहुत अच्छी रही है। मुदस्सिर इबानी एक सौ चौवालीस मैच के अंदर दो सौ पाँच विकेट निकाल चुके हैं। दोस्तों विकेट टेकर बॉलर ये रहने वाले हैं। लास्ट मैच के अंदर दोस्तों एक विकेट निकाला था, अभी तक एक टी टेन मैच खेला हुआ है, एक विकेट इनके नाम रहे हैं। ओवैस ने दोस्तों एक सौ सत्ताईस मैच के अंदर एक सौ उन्नीस विकेट, टी टेन के अंदर दो मैच के अंदर एक विकेट इनके नाम रहा है। इनके अलावा दोस्तों कुछ एक्स्ट्रा प्लेयर्स रहने वाले हैं। बिलाल अहमद दोस्तों इनके प्रॉपर बॉलर रहेंगे, अगर खेलते तो आप इनको रख सकते हैं। उस्मान मसूद दोस्तों इस प्लेयर के ऊपर ध्यान रखना क्योंकि दोस्तों ये ऑलराउंडर रहने वाला है, टॉप ऑर्डर के अंदर बैटिंग करेगा, साथ में दोस्तों बॉलिंग भी करके देने वाला। रिकॉर्ड की बात करें तो मैंने तकरीबन दस बारह मैच तक का रिकॉर्ड यहाँ पे डाल दिया है, आप यहाँ पे देख सकते हैं हर मैच के अंदर ये स्कोर किया हुआ है, साथ में दोस्तों बॉलिंग भी ये कर लेते हैं। इनके यहाँ पे दोस्तों विकेट कीपिंग के लिए दानिश हाफिज बिल्कुल सेफली ऑप्शन रहने वाला है दोस्तों, क्योंकि फरमान अली की नंबर छः सात तक बैटिंग नहीं आने वाली। वही दोस्तों माजिद मंजूर का भी सेम ऑप्शन रहने वाला है, नंबर छः सात तक इनकी भी बैटिंग नहीं आती। यहाँ पे दोस्तों बैटिंग डिपार्टमेंट की बात करें, तीन बैट्समैन को यहाँ पे पिक किया है। सागिर खान दोस्तों ये ऑलराउंडर रहने वाले हैं, बैटिंग के साथ में आपको बॉलिंग भी करके देने वाले हैं। लास्ट मैच के अंदर भी दो विकेट ये निकाल गए थे। यहाँ पे दोस्तों अब्दुल गाफर को भी हमने पिक किया, क्योंकि दोस्तों ये ऑलराउंडर रहने वाले हैं। दोस्तों इनका जो मेन पॉइंट रहता है दोस्तों वो बॉलिंग साइड से रहता है, पूरे के पूरे दो ओवर भी आपको करके दे सकते हैं। हो सकता है दोस्तों ये बॉलिंग भी ना करें, थोड़ा सा रिस्की जरूर रहने वाले हैं। अगर आप दोस्तों इनकी जगह किसी दूसरे प्लेयर को लेना चाहें तो आप इनको रिप्लेस करवा सकते हैं। लेकिन दोस्तों ये इनका बैटिंग साइड से भी रिकॉर्ड शानदार रहा है। लास्ट मैच के अंदर भी दोस्तों उनतीस रन की पारी इन्होंने खेली थी। बाकी दोस्तों मोहम्मद इरफान की बात करें, लास्ट मैच के अंदर फिफ्टी लगाई थी, अटैकिंग प्लेयर रहने वाले हैं। मैं दोस्तों हर मैच के अंदर इनको बताता हूँ कि इस प्लेयर के ऊपर ध्यान रखना, क्योंकि ये प्रॉपर ओपनर रहते हैं। टी ट्वेंटी के अंदर दोस्तों ये बॉलिंग भी करते थे, लेकिन दोस्तों टी टेन के अंदर बहुत ही कम चांस रहेंगे कि ये बॉलिंग करने वाले हैं। यहाँ पर दोस्तों ऑलराउंडर्स की बात करें, तीन ऑलराउंडर्स को यहाँ पे पिक किया हुआ है। रईस अहमद पास नंबर तीन के ऊपर दोस्तों इनको प्रमोट किया जा रहा है, साथ में दोस्तों आपको पूरे के पूरे दो ओवर भी करके देने वाले हैं। खालिद इब्राहिम को दोस्तों सेम पोजीशन रहने वाली, नंबर तीन के ऊपर खेलेंगे, साथ में दोस्तों आपको पूरे दो ओवर भी डाल के देने वाले हैं। बैटिंग साइड से दोस्तों लास्ट दो इनिंग्स के अंदर जरूर ये फ्लॉप रहे, लेकिन दोस्तों अच्छे खासे हिटर ये रहने वाले हैं। साबिर भट्ट दोस्तों ये भी ऑलराउंडर रहने वाले हैं, लास्ट मैच के अंदर जरूर इन्होंने अच्छी बैटिंग की थी, लेकिन दोस्तों ये भी बॉलिंग कर लेते हैं, इनके ऊपर थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, क्योंकि दोस्तों हो सकता है इस मैच के अंदर आपको ये बॉलिंग करते हुए भी दिख सकते हैं। बॉलिंग डिपार्टमेंट की बात करें दोस्तों चार बॉलर्स को यहाँ पे पिक किया हुआ है। हैदर अली दोस्तों विकेट टेकर बॉलर रहेंगे, पूरे के पूरे दो ओवर इनके डालने वाले हैं। सेवन डिस्ट्रिक्ट की तरफ से दोस्तों सबसे ज़्यादा विकेट इन्हीं के नाम है रहने वाले हैं। साकिब अमीन दोस्तों इनका रिकॉर्ड अगर देखें तो दोस्तों ये भी ऑलराउंडर रहने वाले हैं, नंबर चार के ऊपर इनको प्रमोट किया जा रहा है। हालांकि दोस्तों लास्ट दो इनिंग्स के फ्लॉप जरूर रहे हैं, लेकिन दोस्तों ये बैटिंग अच्छी खासी कर लेते हैं। लास्ट दो इनिंग्स के अंदर पाँच विकेट ये निकाल चुके हैं। उस्मान त्रम्बू को यहाँ पे पिक किया दोस्तों, स्पिनर ऑप्शन रहने वाले हैं। वहाँ पर दोस्तों फरमान खान को भी मैंने यहाँ पे रखा हुआ है, क्योंकि दोस्तों लास्ट मैच के अंदर भी इनकी बॉलिंग अच्छी रही थी और लास्ट मैच के अंदर भी दोस्तों दो विकेट ये निकाल गए थे। इनके अलावा दोस्तों एक्स्ट्रा प्लेयर्स की अगर बात करें तो आप यहाँ पे दोस्तों विकुम संध्या भंडारा को दोस्तों आप ग्रैंड लीग टीम के अंदर पिक कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों या फिर उस्मान त्राम्बू भी अच्छे ऑप्शन रहने वाले दोस्तों, तो कि अभी इस मैच के अंदर दोस्तों उस्मान मसूद दोस्तों इस प्लेयर के ऊपर ध्यान रखना, ये बॉलर नहीं रहना दोस्तों, ये आपको बॉलिंग भी करके देने वाला है। साथ में दोस्तों नंबर चार के ऊपर बैटिंग करता था टी ट्वेंटी के अंदर। रिसेंटली दोस्तों हर मैच के अंदर थर्टी प्लस की इनिंग्स इन्होंने खेली हुई है। अभी तक पंद्रह मैच के अंदर साढ़े तीन सौ से ऊपर रन और सोलह विकेट इनके नाम रहे हैं टी ट्वेंटी के अंदर। बाकी दोस्तों इनके अलावा अगर कुछ एक्स्ट्रा प्लेयर्स रहे तो उनका रिकॉर्ड मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर है अपडेट दे दूंगा। बाकी कैप्टन वाइस कैप्टन के दोस्तों मैंने यहाँ पे रईस अहमद को पिक किया है, साकिब अमीन को वाइस कैप्टन पिक किया, क्योंकि दोस्तों दोनों के दोनों टॉप ऑर्डर के अंदर बैटिंग करेंगे और दोनों के दोनों ही दोस्तों आपको दो दो, दो ओवर भी डाल के देने वाले हैं। इनके अलावा दोस्तों आप यहाँ पे मोहम्मद इरफान को भी ग्रैंड लीग टीम के अंदर ट्राई कर सकते हैं कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए। दानिश हाफिज भी दोस्तों रिसेंटली अच्छी फॉर्म इनकी रही है, टी ट्वेंटी के अंदर भी हर मैच के अंदर स्कोर कर रहे थे और टी टेन के अंदर भी दोस्तों इन्होंने अच्छी बैटिंग की हुई है। बाकी दोस्तों इनके अलावा अगर कोई भी अपडेट रहता है या फिर कोई भी एक्स्ट्रा प्लेयर्स खेलता है तो उनका रिकॉर्ड मैं आपको टेलीग्राम के ऊपर अपडेट।